Hello everyone, welcome back to Ninja Prep, this is Kapil Goyal, your educator and mentor for PG Physics तो आज का जो ये वीडियो है, ये especially उन बच्चों के लिए है, उन students के लिए जो prepare करें CSIR NET 2023 एक्जाम के लिए और as we know की dates announce हो चुकी है, एक्जाम की application forms out हो चुके हैं तो अब आप लोगों की final preparation का time आ गया है, जिन लोगों की preparation बहुत अच्छी खासी है, उनको भी लग रहा हुआ कि आखरी के 50 दिनों में मैं ऐसा क्या पढ़ लूँ, जिससे कि मेरी preparation और ज्यादा अच्छी हो जाए और मेरा जो success होने का chances है, वो और ज्यादा improve हो जाए, जिन बच्चों की तैयारी अच्छी खासी नहीं हुई है, तो उनको ये लगता है, जैसे कि हमें semester exam पर क्रे टाइम पर लगता है, कुछ important हमें पता लग जाए, तो हमारा जो exam है वो clear हो जाए तो इसी तरह से काफी बच्चों की दिमाग में चल रहा होगा, कि कुछ important topics हमें पता लग जाए, और उन topics को हम clear करके चले जाए, तो हमारा जो exam है वो ठीक ठाक perform हो जाएगा, यानि कि हम cut off clear कर पाएं, इस तरह से हमें कुछ topics पता लग दे, तो ये वीडियो के अंदर मैं आ वेटेज वाले हैं, मतलब कि हम जानते हैं कि CSIR NET का जो exam है physics का, उसमें तीन segment है section A, B और C, A जो है general reasoning और aptitude का section है, जो सभी के लिए common है, भाई अगर मैं बात करूं B section की जिसमें 3.5 नंबर के question आते हैं, और C section जिसमें 5 नंबर के question आते हैं, जो की most important है, तो ऐसे topics हमें पता analysis होगा, और साथी साथ मैं आपको ये बताऊंगा कि कौन से subject से ज़्यादा marks के question आ रहे हैं, एक तो ये है कि ज़्यादा question आ रहे हैं, और एक ये है कि ज़्यादा marks के question आ रहे हैं, और waitage का पता लगेगा, साथी साथ, वीडियो के end में मैं आपको बताऊंगा कि कौन से 50 topics आपको पढ़ने चीए, last 50 days के अंदर, 50 या 60 topics पढ़ने चीए, जिससे कि आपकी preparation बहुत अच्छी कासी हो जाए, तो चलिए वीडियो को start करें, और वीडियो को मैं continue करूँ, उसके पहले आप लोगे से एक request रहेगी कि प्लीज वीडियो को like कर दीजे, क्योंकि ऐसे analysis करने म बहुत ज़्यादा prepare करना पड़ता है, टाइम लगता है, तो आप लोगे का एक like तो कम से कम बनता है, तो सबसे पहले तो हम यह देख लें कि चार साल के जो paper, मैं चार cycle के जो paper मैं लेने वाला हूँ, वो कौन-कौन से, एक November 20 का है, एक June 2021 का है, June 2022, December 2022 और June 2023 का साथ में हुआ बता दोनों का paper, तो यह चार cycle के paper है, subject हमारे पास mathematical physics, classical mechanics, electromagnetic theory, quantum mechanics, thermostats, electronics, experimental methods, atomic and molecular physics, condensed matter physics, यानि की solid state physics, nuclear particle physics, B और section C की questions मैंने खाली लिये हैं, और यहां से 55 marks, जो 55 questions total बनते हैं, ठीक है, स्टार्ट करते हैं, mathematical physics से, तो mathematical physics की बात करूँ, तो November 2020 में 7 questions देखने को मिले, जो जून में 8, जून 21 में, जून 22 के अंदर 10 questions, December 2023, जून 23 में 9 questions, यह दोनों मिला के हैं, जो 3.5 marks वाले और 5 marks वाले questions हैं, दोनों मिला के total, और on an average बात करूँ, तो 8 से 9 questions जो है, वो लगबग हर साल आ रहे है, mathematical physics से, अब यह हम थोड़ा सा आगे देखेंगे कि 3.5 marks के जो questions है वो कितने हैं, इन 8 या 9 में से, और 5 marks के question जो हैं, वो कितने हैं, more and less, अभी हम यह पता लग गया है, कि जो 8 से 9 questions है, वो mathematical physics से आ रहे हैं, similarly अगर आप segregation देखें, classical mechanics से, तो classical mechanics से भी आपको 8 से 9 questions देखने को मिलते हैं, electromagnetic theory की बात करूँ, तो exact 8 का average बनता है, quantum mechanics की बात करूँ, तो 8 साथ से 8 का average बनता है, thermo and statistical में 5 का average बनता है, अगर मैं बात करूँ, electronics की तो 5 का average बनता है, experimental method एक, atomic molecular physics, condensed matter physics, nuclear and particle physics, यहां से 3-4 questions आते हैं, अब यह number of questions तो लग रहे हैं कम, पर यह subject के जो question यह 3-4, यह उस segment से आते हैं, जहां से score create होता है, मतलब कि section C में यह 3-4 questions होते है और एक question section C में 5 number का होता है, वो हम देखते हैं next slide के अंदर, तो यहाँ से हमें यह दिख रहा है, कि जो 55 questions हैं, उनमें से maximum question हैं, वो 5 subject, यह शुरू के 4 subject जो green में दिख रहे हैं, जो की है mathematical physics, classical mechanics, electromagnetic theory, quantum mechanics, यहां से हैं, और लगभख 32 questions यहां से हैं, उसके अलावा अगर आप ए question दोनों से हैं, लगबख बराबर, 37 के आसपास question आपके बन जाते हैं, मैं कोल मिला कर आप से यह कहना चाहरा हूं, कि last 50 days में, मैं यह कहना चाहता हूं, कि आप focus रखिए, इन 5 subject पे और उसके अलावा कोई एक subject और पकड़िए, जिसमें एक subject आपका हो कम से कम nuclear physics, यहां से भ हो है, और C part के अंदर आप score करते हो, तो आपके selection के chances बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, अब हम यह देख लेते हैं कि कौन से question किस segment से ज़्यादा होते हैं, तो अगर मैं mathematical physics की बात करूँ, तो mathematical physics में, नवंबर 2020 में 5 marks में 3 question आये थे, on an average 8-9 लेके चल रहे हैं, जून में 3 question, जून 2022 में 4 question, और जून 2023 में 5 question थे, mathematical physics से, यानि कि on an average 4-5 question, 4 लगभग question आप पकड़ के चलो, mathematical physics से, part C के अंदर मिलेंगे, मैं part C पे ज़्यादा जोड़ दे रहा हूँ, क्योंकि part C में आपका score हुआ, तो आपके selection के chances पूरे-पूरे बन जाते हैं, इसी तर question है, तो लगभग 4 question classical mechanics के भी बन रहा है, जो part C है, उसमें total number of question होते हैं, 30, 30 में से आपको कितने करने होते हैं, 20 question करने होते हैं, 20 500, 100 marks का section होता है, तो 30 में से 20 question करने होता है, तो लगभग 4 question आपके mathematical physics से, वही 4 question आपके classical mechanics से बन रहा है, फिर अगर मैं ये red marks वाले देखू condensed matter और nuclear physics, यहां से on average 3 से 4, 3 question तो पके पके आएंगे, और उसके लावाद 4 भी होता है, तो बहुत ही अच्छी बात है, तो condensed matter physics और nuclear and particle physics, यहां से section B में आपको देखने को मिल रहा है, कोई question नहीं है, पर section C में question है, तो 4, 4, 8 question ही हो गए, और लगभग 3, 3 question ये ले लो, 3 और 3 6, तो 14 question हुए, अब उसके बाद, क्योंकि आपको part B भी cover करना है, part B भी cover करना है, तो आप इन दोनों में से कोई choose कर लो, electromagnetic theory और quantum mechanics, electromagnetic theory और quantum mechanics से आपके part B के question भी cover हो जाते है, साथ ही साथ यहां से on average आपको 3, 3 का average मिल जाता है, जबकि quantum में तो करीबन आपको 3 का और जो electromagnetic theory है यहां से आपको 4 का average मिल जाता है, तो overall आप देखोगे तो आपके 20 question है, वो यहां से set हो गए, तो 4 subject तो आपके यह हो गए, जिससे आपका part B भी prepare हो रहा है, उसके अलावा आप 2 subject में से यह subject choice कर सकते हैं, कि आप condensed matter physics या nuclear physics में से कोई एक choose कर ले, अगर आपको क्या simple लगता है, वो आपके उपर depend करता है, और इसके अलावा जैसा कि मैंने पहली slide में कहा कि आप thermostatistical electronics में से अगर एक कोई choose कर लेता है, तो फिर यहां से एक ही subject पकड़ना, क्योंकि last 50 days में सारे subject का complete कर पाना मुश्किल होगा, मैं especially उन लोगे लिए बात कर रहा हूँ, जिनकी जो preparation है वो इतने अच्छे से नहीं हो पाईए, तो यह कोई भी 5 subject, यह 4 subject तो आपके definitely हैं हैं, उसके बाद nuclear और condensed में से कोई आप देख लेना, कौन सा prepare कर सकते हैं, आप चाहे तो atomic and molecular भी choose कर सकते हैं, क्योंकि इससे भी part C में आपके 3 question confirm मिलेंगे, अगर आपको simple लगता है तो atomic physics भ कोई एक पकड़ना, thermostatistical और electronics में समय आप से कहूंगा, कि आप अगर electronics को लेकर चलेंगे, अगर आपको simple लगता है तो electronics में बहुत ज़्यादा topic नहीं है, most important topics है, तो electronics बहुत बढ़ा, पर most important topics बहुत ज़्यादा नहीं है, उनमें से ही question repeat होते हैं, तो आपको आसान चार ये तो आपको confirm लेने ही पड़ेंगे, चार subject, उसके अलावा इन तीन में से एक choose आपको करना ही करना पड़ेगा, मेरा ये suggestion है कि आप nuclear and particle physics लेके चलना, यहाँ से आपको असान पड़ेगा, और चटा subject आपकी choice है कि आप कौन सा लेते हैं, जो आपको simple लगेगा, तो अ test exam के हूँ, चाहे वो tiffer exam के हूँ, सारे के सारे लगा लेना, बहुत सारे practice question करने का भी time है नहीं, YouTube पे अलग-अलग series चलती रहती है, तो उनके question आप कर सकते हो, वो beneficial रहेगा आपके लिए, मैं भी एक series start करने वाला हूँ, ये series जो start होगी 15th of November से start होगी, 14th of November से start होगी, इ यानि कि touch देंगे अपनी जो preparation है उसको, series के अंदर मैं 5 subject cover करूँगा, classical mechanics, एक subject होगा जिन में से mathematical physics, दूसरा subject, quantum mechanics, third subject, electronics and thermo and statistical, ये 5 subject मैं cover करूँगा, 5-5 दिन का schedule रहेगा, 5-6 दिन का, यानि कि हर subject को हम एक week देके चलेंगे, एक week के अंदर हम उसके most important topics cover करेंगे, आप लो अब क्या start करने वाला हूँ नया, या YouTube पर क्या नया आने वाला है, इसके लावा जो भी lectures upload होते रहते हैं मेरे CSIR, net, physical science से related, वो भी सारे सबसे पहले जो update होते हैं, वो telegram, जो group बना हुआ है, उसी के उपर update होते हैं, अब हम बात कर लेते हैं, जो most important topic है, 60 topics, जिन को आप किस भी हालत में नहीं छोड़ के जा सकते हैं, अगर आप छोड़ के जाएंगे तो फस होगे, तो अगर मैं subject wise बात करता हूँ, तो electromagnetic theory से कुछ topics हैं, conductor, multiple expansion, biosavart law, lorence force, ampere's law, pointing vector, polarization और EM waves, electronics से मैं बात करूँ तो BJT, opam, genodiod, logic gates, flip flop and counter resistors, quantum mechanics से commutator, schrodinger equation, one dimensional potential box, three dimensional potential box, 1D linear harmonic oscillator, perturbation theory, born approximation, WKB approximation method, atomic molecular physics, hydrogen atom, ls and jj coupling, zeman, anomalous zeman effect, hyperfine structure laser, इसलिए मैं आप से कह रहा था कि यह जो subjects हैं, जैसे electronics हुआ, atomic and molecular physics हुआ, बले ही इन से 2-2-3-3 question आ रहे हैं, पर यह छोटे हैं, यह छोटे subjects हैं, तो इन में से जो आपको simple लेगे, उन में से पकड़ लेना, क्यूंकि part C में 2- 3-2-3 question भी इन में से आपके set होगे, तो आपका score जो है, वो एकदम से बढ़ेगा, क्यूं बढ़ेगा, क्यूंकि 5 number का question है, एक 5 number का question सही होने पर एकदम से चलांग मार जाओगे, जो list बनती है, final list बनती है उसके अंदर, फिर उसके बाद बात करें, अगर classical mechanics में बहुत जा सा question होता है, solid state physics में crystal structure, reciprocal lattice, diffraction, band theory of solid, fermi level, semiconductor, mathematical physics, vector algebra, calculus, matrix, eigenvalue, eigenvector, differential equation, Fourier series, laplace transformation, complex analysis, integration by trapezoid and Simpson rule, nuclear physics से आपके जो question फस्ते हैं, वो basic properties of nuclear, liquid drop model, shell model, radio activity, nuclear reactions, ज्यादा तर जो question आते हैं, वो elementary particles से आते हैं, जो चार question के अपनी बाद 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 सा question होता है, चल रही है, तीन से चार question, उनमें से दो question confirm रहते हैं, elementary particles से, तो paper आपका reveal ही होगया, एक तरह से disclose होगया, कि कहां से question आते हैं, फिर उसके बाद अगर हम बात कर लें, statistical mechanics and thermal physics, kinetic theory of gases, calorimetry principle, calorimetry principle, thermodynamic potential and maximal relations, grand canonical, ensemble and partition function, black body radiation, probability and random walk, probability का question हर साल मिलेगा आपको पक्का, probability का करके जाना ensemble and their partition function, तो अब जैसा कि मैंने कहा, कोई भी छे subject लेके चलना, जिसमें से चार आपके definitely ते हैं, पहले से fix हैं कि ये subject आपको पकड़ने ही पकड़ने हैं, क्योंकि वो part B को भी cover कर रहे हैं और part C को भी, कौन कौन से subjects हैं, mathematical physics, classical mechanics, electromagnetic theory, quantum mechanics, ये चार subject आपको हरालत पे करना ही करना, छाटा subject जो है वो उसमें आपकी choice फिर से है, nuclear and particle physics, condensed matter physics, atomic and molecular physics, बहुत ज़्यादा topics इसमें cover करने नहीं हैं, जो आपको important topic मैंने बताए हैं, उन्हें ही लेकर चलना, अगर इस हिसाब से 60 topics को आप बहुत अच्छे से prepare करते हैं, तो I can guarantee कि आपके selection के chances हैं, वो बहुत ज सब्जेक्ट स्टार्ट करूँगा classical mechanics, एक-एक week का schedule होगा और subject का, important topics के questions और उनका जो क्या formula हैं, उनको हम discuss करेंगे, उनके पर क्या questions बनते हैं, उनको हम discuss करेंगे, जो भी लोग preparation करना चाहते हैं मेरे साथ, तो वो telegram group को join कर सकते हैं, ये classes जो होंगी, वो live classes होंगी, live on YouTube हो और अभी तक आपने like नहीं किया वीडियो को तो please like जरूर कर दीजेगा, चैनल को subscribe जरूर कर दीजेगा